sports से जुड़ी किसी भी छोटी या बड़ी अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें स्पोर्ट्स तक और साथ ही किसी भी नोटिफिकेशन को पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
India versus West Indies, अगर पुरानी बातों की अगर हम याद करें तो सुनील गावस्कर का नाम सबसे पहले हमारे पास आता है और सनी भाई इस समय हमारे साथ है। सनी भाई, अब ये टीम वो तो नहीं रही वेस्ट इंडीज़ की, शायद एक आध फास्ट बॉलर आपको सरप्राइज कर जाए, लेकिन अगर आप मुड़कर सोचते हैं 1971 in, in many ways Sunil Gavaskar world cricket में जो एक तरह से सामने आए उस दौरे के चलते हैं, क्या यादें हैं?
हाँ, देखिए, हमेशा सबको लगता है कि उनका ज़माना ही तो सबसे बेहतर था। हम स्कूल की बात करते हैं तो हम ये कहते हैं ना कि हमारे जो स्कूल के दिन थे, हमारे कॉलेज के दिन थे, वो सबसे बेहतर थे। पर वैसा होता नहीं है, क्योंकि हर एक ज़माने में अच्छे खिलाड़ी होते हैं। और इस टीम में भी मैं समझता हूँ कि वेस्ट इंडीज़ की टीम में अच्छे खिलाड़ी है, अच्छे बॉलर है। शैनन गेब्रियल बहुत अच्छी बॉलिंग करते हैं। केमार रोच जो पहली टेस्ट मैच नहीं खेलेंगे क्योंकि उनकी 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 दादी का निधन हुआ, वो वापस चले गए, वो भी अच्छे गेंदबाज है। और जो उनके युवा फास्ट बॉलर्स हैं वो भी अच्छे फास्ट बॉलर्स हैं। तो देखिए, रन बना तो होता ही है। आप किसी भी अटैक को किसी तरह खेले, कभी-कभी ऐसा होता है कि आप जब वीक अटैक के खिलाफ खेलते हैं तो आप थोड़े से ओवर कॉन्फिडेंस होते हैं और उसमें आउट हो जाते हैं। तो रन तो बनाने जो भी अटैक हो, तो मैं यही आशा करता हूँ कि भारतीय टीम इस बार बहुत सारे रन बनाएंगी और, और ये दिखाएगी कि इस वेस्ट इंडीज़ टीम को भी हरा सकते हैं।
लेकिन 1971 मतलब तब तो वो सुनील गावस्कर कौन थे वो हर कोई वर्ल्ड क्रिकेट में नहीं जानता था। 774 रन।
<laughs> देखिए, उस हाँ हुए थे, अभी तो वो तो हम बहुत पुरानी बात करते हैं, वो हो गई बात हो गई।
Let's go down memory lane sir, अगर
नहीं नहीं, मैं तो मेमोरी लेन जाता ही नहीं हूँ, मैं, मैं आगे वाली लेन की के बारे में सोचता हूँ। और ये आशा करता हूँ कि भारतीय टीम खास करके युवा खिलाड़ी prithvi shaw और मयंक अग्रवाल, अगर दोनों को मौका मिला तो दोनों अच्छी तरह से बल्लेबाजी करेंगे और बहुत सारे रन भी बनाएंगे।
लेकिन सर प्यार आपको बहुत मिला वेस्ट इंडीज़ में, कलिप्सो भी आपके नाम पर रखा और मतलब I don't know if you can sing, if you want to sing, लेकिन <laughs> लेकिन बहुत प्यार मिला आपको वेस्ट इंडीज़ में और I think वो रिस्पेक्ट जो आपने हासिल किया वहाँ पर रन्स बनाकर।
देखिए, हाँ, मैं खुशकिस्मत हूँ कि अभी भी जब मैं वेस्ट इंडीज़ जाता हूँ तो उतना ही प्यार मिलता है जितना 1971 के टूर में मिला था। और दूसरी बात यह है कि वेस्ट इंडीज़ में भारतीय खिलाड़ी बड़े पॉपुलर है। आप देखें तो मेरे पहले जो पॉली उमरीगर की बात हुआ करती थी, सलीम दुरानी की साहब की बात हुआ करती थी, दिलीप सरदेसाई की बात हुआ करती थी, तो बड़े पॉपुलर अजीत वाडेकर, तो भारतीय खिलाड़ी जो है वो वेस्ट इंडीज़ में काफ़ी पॉपुलर है। और मैं भी वैसा खुश खुशकिस्मती से मैं भी पहले टूर के बाद में मैं जाता हूँ तो बहुत अच्छी, बहुत प्यार से वो वहाँ पे welcome करते हैं, तो ये अच्छी बात है मेरे लिए। और मैं हमेशा ये मानता हूँ कि जहाँ पे मैंने डेब्यू किया पोर्ट ऑफ स्पेन ट्रिनिडैड में, वो मेरा दूसरा घर है। वहाँ पे जब भी, भी जाता हूँ तो जो 1971 के जो दोस्त है वो उन्हीं के साथ बहुत टाइम मैं मैं बिताता हूँ और पुरानी यादें वगैरह बहुत अच्छी होती है।
Young captain Ajit Wadekar, elder statesman sir Dilip Sardesai और Sunil Gavaskar, the young sort of you know player making, और, और आप तीनों ने बड़ा परेशान किया वेस्ट इंडीज़ को।
हाँ, पर उस सलीम दुरानी साहब ने जो किया, जो जो टी टेस्ट हम जीते तो क्लाइव लॉयड को उन्होंने कैच आउट किया और वो तो अजीत वाडेकर की कप्तानी थी। अजीत वाडेकर खुद शॉर्ट मिड विकेट पे खड़े हुए और क्लाइव लॉयड ने फ्लिक किया तो अच्छा कैच पकड़ा, बाहर लेफ्ट से जा रहा था, वो लेफ्ट हैंडर थे, डाइव मार के उन्होंने कैच पकड़ लिया। और दूसरी गेंद पर, उसके बाद वाली गेंद पर सलीम दुरानी ने गैरी सोबर्स को क्लीन बॉल किया। तो देखिए, कभी-कभी ये एक दो गेंदें होती है, उसी से गेम पलटता है। अगर क्लाइव लॉयड सौ रन बनाते, अगर गैरी सोबर्स भी सौ रन बनाते तो शायद हम वो टेस्ट जीत नहीं पाते। तो हाँ, दिलीप सरदेसाई ने रन बनाए, मैंने रन बनाए, पर ये जो दो तीन गेंदें होती है जिससे गेम पलटता है उसे हमें याद रखना चाहिए।
और एक कहानी भी है, सर गैरी सोबर्स आपको कुछ गुड लक चार्म मानते थे, वो आप उसके आपके पीछे पीछे ड्रेसिंग रूम में भी आए थे।
देखिए, वो तो मजाक था उनका और उनका बड़प्पन था कि आ, मुझे आकर वो छूते थे हर सुबह। पर देखिए, गैरी सोबर्स तो गैरी सोबर्स, मेरे मेरे छूने से कुछ, मुझे छूने से कुछ नहीं हुआ। आ, बस वो इतने महान खिलाड़ी, मैं तो सम, समझता हूँ कि दुनिया के सबसे बेहतरीन सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी, क्योंकि ऑलराउंडर थे, सिर्फ बल्लेबाज नहीं और ना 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 गेंदबाज थे। और मैं समझता हूँ कि अगर वो विकेट कीपिंग करना चाहते तो विकेट कीपिंग भी बहुत अच्छी तरह से करते। तो सर्वश्रेष्ठ वो खिलाड़ी थे और उनके उन्हीं के साथ मैदान में वक्त गुजारना ये तो मेरे लिए भी बहुत बड़ी बात थी।
लेकिन अजीत वाडेकर को तो ये डर था कि ये ये थियरी सही है, इसलिए आपको शायद छुपा के भी रखा था।
अजीत वाडेकर थोड़े वैसे सुपरस्टिशियस थे और क्या बोलते हैं उसे, अंधविश्वासु वैसे वैसे थे। तो शायद इसीलिए उन्होंने वो आखिरी दिन मुझे बाथरूम में लॉक कर दिया, क्योंकि गैरी सोबर्स आके मुझे ना छुए। और <laughs> देखिए उस शाम को गैरी सोबर्स पहली गेंद पर वापस पहली गेंद पर ज़ीरो पर आउट हो गए। तो उसके बाद में अजीत ने मुझे कहा कि देखा, और मैं मैं कुछ कह नहीं सका क्योंकि क्या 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 कह सकता हूँ। और उसके बाद में तीन साल के बाद में जब मैं इंग्लैंड खेल रहे थे तो मेरी मेरी ट्राउज़र फट गई थी। तो उन्होंने मुझे ट्राउज़र बदलने बदलने की इजाज़त नहीं दी। उन्होंने कहा नहीं, उसी ट्राउज़र से आप खेलेंगे क्योंकि वो आपके लिए लकी है। मैं बदल रहा, टी टाइम में मैं जब वापस गया लॉकर रूम में तो मैं चेंज करना चाह रहा था, चेंज भी कर रहा था, तो उन्होंने बताया कि नहीं, आप उसी ट्राउज़र से खेलेंगे।
सर आखिर के दो सवाल, एक बड़ा खिलाड़ी किस तरह सोचता है हम समझने की कोशिश करते हैं। ऑब्वियसली आप बिना हेलमेट के खेलते थे, हम अच्छी तरह जानते हैं। जब आप उस तरीके उस लेवल के तेज़ गेंदबाजों के साथ चलते हैं, there is no element of fear when you walk into bat.
जी नहीं, बिल्कुल नहीं। आप सिर्फ पहली एक ओवर के लिए आप थोड़े से टेंस होते हैं, नर्वस होते हैं, क्योंकि आप ये नहीं जानते कि पिच कैसे बर्ताव करेगा, क्या उसमें जान होगी, क्या इसमें मूवमेंट होगी, गेंद हिलेगी क्या। तो ये जो पहली एक आधी ओवर होती है उस उस वक्त आप थोड़े से टेंस होते हैं, थोड़े से नर्वस होते हैं, पर डर नहीं, डर नहीं, बिल्कुल नहीं होता। नर्वसनेस होती ज़रूर होती है, पर डर तो होता नहीं। अगर डर होता है तो आप क्रिकेट काय को खेले, आप ओपनिंग बैट्समैन काय को बने।
सर अच्छा, आखिरी सवाल, Prithvi Shaw डेब्यूटेंट होंगे वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ, तकरीबन तय है, बारह में उनको चुन लिया गया है। कितने एक्साइटेड है एक अठारह साल का खिलाड़ी, चर्चा उनकी बड़े दिनों से चल रही है और अब उन्हें मौका मिल रहा है।
बहुत अच्छी बात है। और जैसे कि भारतीय सपोर्टर्स इतने एक्साइटेड, वैसा मैं भी एक्साइटेड हूँ, क्योंकि जब कोई युवा खिलाड़ी आता है तो नई आशा उसे आता है, अपने आपके लिए नहीं पर भारतीय टीम के जो सपोर्टर्स हैं उनके सबके लिए वो आशा आशा ले आता है कि अब जब वो युवा खिलाड़ी आएगा, वो सक्सेसफुल बनेगा तो भारतीय टीम को और एक नई दिशा मिलेगी। तो इसी आशा से हम इंतज़ार करेंगे Prithvi Shaw की डेब्यू का और उसके लिए शुभेच्छा देंगे कि इनका डेब्यू जो है अति सफल हो।
शुभेच्छा, कोई सलाह?
सलाह बिल्कुल ज़्यादा नहीं, सिर्फ ये कहूँगा कि टेस्ट क्रिकेट है, थोड़ा सा सब्र दिखाइए तो फिर आपके बहुत सारे रन बन बनेंगे।
बहुत शुक्रिया।